Hello everyone, welcome to wifistudy which are part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं 40 ऐसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो कि SSC और railway में बार बार रिपीट हो रहे हैं, यानी कि बार बार पूछे जा रहे हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ में भी ज़रूर शेयर करिएगा। और दोस्तों अगर आपने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो सौरभ मलिक ऑफिशियल नाम से एक टेलीग्राम है, उसको ज्वाइन कर लेना, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को सारी वीडियो के PDF और सभी अनअकैडमी की फ्री क्लासेस के लिंक मिल जाते हैं। क्योंकि अनअकैडमी पर मेरी क्लास होती है दोस्तों दिन में 2:30 बजे और रात में 11 बजे। दोनों क्लासेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है और दोनों क्लासेस के लिंक आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। बाकी अनअकैडमी प्लस के बहुत सारे बेनिफिट हैं, जैसे लाइव क्लासेस मिल जाती है, वीकली टेस्ट, पूरा स्ट्रक्चर कोर्स मिलता है, अनलिमिटेड एक्सेस मिलता है और भी सारी चीज़ें ये आपको मिल जाती है। और आपको स्टडी 10 कोड यूज करना है सभी कैटेगरीज़ के लिए, जिस भी कैटेगरी में आपको सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है। और अभी 19 फरवरी तक एक ऑफर चल रहा है जिसमें आपको 20% का ऑफ मिल जाएगा। तो ये सबसे बेस्ट टाइम है दोस्तों, आपको सब्सक्रिप्शन अगर ज्वाइन करना है तो ज्वाइन कर लीजिएगा। बाकी दोस्तों देखिए 27 फरवरी को सबसे बड़ा अभी तक का exam, government exam scholarship test होने जा रहा है। तो इसमें आप अगर रैंक 1 लेके आते हैं लैपटॉप जीत सकते हैं, रैंक 2 से 6 मोबाइल जीत सकते हैं, ईयरबड्स और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें जीत सकते हैं। इसमें एनरोल कर लेना। 9 फरवरी से नया जो बैच स्टार्ट हुआ था सफलता बैच, इसमें आप लोग एनरोल कर सकते हैं और कोड यूज करना है स्टडी 10, ठीक है। फीस आप देख सकते हैं, जो आपको बेस्ट ऑफर लगे उसको ज्वाइन कर लेना। और ये 10% की बजाय अभी 20% का ऑफ मिल रहा है दोस्तों, ये भी आप लोगों को याद रखना है। बाकी सारे टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट है, SSC category में लगा सकते हैं आप। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, NPA is a loan और an advance where interest and या फिर instalment of principal remain overdue for a period of more than days in respect of term of loan. यानी कि आपको बताना है एनपीए किसको बोला जाता है, या तो इंस्टॉलमेंट या फिर प्रिंसिपल अमाउंट का इंटरेस्ट नहीं पेड करने पर कब एनपीए उसको मान लिया जाता है। तो अगर 90 दिनों तक या तो इंटरेस्ट नहीं मिले या फिर जो प्रिंसिपल अमाउंट की इंस्टॉलमेंट पेड करनी है वो ना मिले, तो उसको जो बैंक है या फिर जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है उसको एनपीए की कैटेगरी में रखता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है दोस्तों एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आता है, वाटरमैन ऑफ इंडिया के रूप में किसे जाना जाता है? दोस्तों वाटरमैन ऑफ इंडिया के रूप में जाना जाता है राजेंद्र सिंह को, यानी कि right answer is option C. तो ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन है, बड़ा इमाम बाड़ा को किस मस्जिद के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? अस्पी मस्जिद को, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन 4 हो जाएगा। क्वेश्चन आता है, मस्तिष्क को कवर करने वाली सबसे आंतरिक झिल्ली कौन सी है?
तो ये है दोस्तों पिया मेटर, यानी कि right answer is option third, ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन है टेमी टी गार्डन किस राज्य में स्थित है? टेमी टी गार्डन किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों आपका सिक्किम राज्य में, यानी कि right answer is option second हो जाएगा, ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन है मूगा सिल्क एक भौगोलिक संकेत किस राज्य के लिए संरक्षित है? आंसर बताइएगा। तो ये संरक्षित है दोस्तों असम के लिए, यानी कि right answer is option A, ये आप लोगों को याद रखना है। निम्नलिखित में से किस खेल के लिए रिंग शब्द का उपयोग स्थान के लिए नहीं किया जाता है? तो जल्दी से बताइएगा, निम्नलिखित में से किस खेल के लिए रिंग शब्द का उपयोग स्थान के लिए नहीं किया जाता है? तो राइट आंसर is baseball, तो ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन आता है शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस पर मनाया जाता है, यानी कि कब मनाया जाता है दोस्तों? तो शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस दोस्तों 10 नवंबर को मनाया जाता है, 28 फरवरी को नहीं। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट यहाँ पे 28 फरवरी आंसर लगा रहे होंगे, क्योंकि मुझे पता है पहले भी मैं इस क्वेश्चन को कराया था, आप लोगों ने मैक्सिमम स्टूडेंट ने 28 फरवरी आंसर लगाया था। निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्रशासित प्रदेश ने जनता क्लिनिक खोला है? तो देखिए मोहल्ला क्लिनिक है, जनता क्लिनिक है, ये दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा। जनता क्लिनिक दोस्तों राजस्थान सरकार ने खोला है और मोहल्ला क्लिनिक आप लोग बताएंगे किस सरकार ने या किस राज्य में या किस केंद्र शासित प्रदेश में खोला गया है। ठीक है जी। क्वेश्चन आता है startup India stand up India अभियान किससे जुड़ा है? Startup India stand up India अभियान किससे जुड़ा है? तो मेरे प्यारे दोस्तों ये जुड़ा है एंटरप्रेन्योरशिप, यानी कि right answer is option second हो जाएगा। ठीक है, और इसके बारे में अगर मैं बात करूं दोस्तों, startup India stand up India योजना की शुरुआत भारत सरकार द्वारा 16 जनवरी 2016 को शुरू की गई। यह योजना का मुख्य उद्देश्य दोस्तों व्यापार और एंटरप्रेन्योरशिप में बढ़ावा देना है, जिससे देश में रोजगार और नौकरी का बढ़ावा मिले। अगला क्वेश्चन है, सबसे बड़ी जैन तीर्थंकर मूर्ति भगवान ऋषभदेव की 108 फीट की ऊंची मूर्ति किस राज्य में स्थित है? काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन हो सकता है दोस्तों, थोड़ा सा कोशिश करके आंसर बताइएगा। राइट आंसर is option आपका हो जाएगा महाराष्ट्र, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा 4 राइट आंसर। क्वेश्चन है, भारत खालिस्तान नहर के माध्यम से यूरोपीय देशों से जुड़ा है, यानी कि भारत किस नहर के माध्यम से यूरोप देशों से जुड़ा हुआ है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सुएज नहर से, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। देखिए भारत दोनों मार्गों केप ऑफ गुड होप और स्वेज नहर के माध्यम से यूरोप और उत्तरी अमेरिकी और दक्षिण अमेरिकी के साथ अमेरिका के साथ जुड़ा हुआ है। 1869 में दोस्तों स्वेज नहर के खुलने के बाद भारत और यूरोप के बीच की जो दूरी है वो 7000 किलोमीटर कम हो गई। मतलब समझ रहे हैं आप लोग, उस टाइम पे 7000 किलोमीटर कितना बैठता होगा यार जाने के लिए। तो ये चीज़ आप लोग याद रख सकते हैं। भारत की पांचवी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? तो पांचवी अगर मैं बात करूं पंचवर्षीय योजना की तो ये थी डीपी धर मॉडल पर, यानी कि राइट आंसर is option आपका हो जाएगा थर्ड वाला राइट आंसर, ठीक है ना। देखिए भारत में आर्थिक विकास के लिए पंचवर्षीय योजनाओं की अवधारणा USR यानी कि अब जो कि रूस है से ली गई थी। पहली पंचवर्षीय योजना 1951 से 1956 में भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा बनाई गई थी। भारत की पहली पंचवर्षीय योजना दोस्तों हेरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी, बट यहाँ पे पांचवी पूछी गई है तो याद रखिएगा पांचवी किस पर थी जो मैंने आंसर लगाया है। अगला क्वेश्चन आता है, श्रवण बेलगोला में गौतमेश्वर प्रतिमा बाहुबली का निर्माण किसने किया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, एक्चुअल में ये वाला क्वेश्चन ना गलत हो गया, इसमें कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। तो right answer is option D. तो राइट आंसर होगा दोस्तों चामुंडराय। अगर मैं यहाँ पे बताऊँ आंसर, करेक्ट आंसर क्या होगा, CHAMUNDARAYA, Chamundaraya. तो ये आप लोग याद रखिएगा, बाकी यहाँ पे मैंने बता दिया है। चलिए नेक्स्ट है, राजस्थान राज्य किस राजा के साथ सीमा साझा नहीं करता है? बताइएगा। राजस्थान दोस्तों जो है वो महाराष्ट्र के साथ में सीमा साझा नहीं करता है। देखिए राजस्थान की अगर मैं बात करूँ, राजस्थान उत्तर पश्चिम भारत में स्थित एक राज्य है जो कि गुजरात, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के साथ में सीमा साझा करता है। राजधानी जयपुर है, ये सभी आप जानते हैं। और मुख्यमंत्री कौन है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में फ्रेंच गयाना से कौन सा भारतीय उपग्रह लॉन्च किया गया? तो ये कौन सा किया गया दोस्तों? बिल्कुल GSAT-30 किया गया है, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सेकंड हो जाएगा। ठीक है जी। चलिए क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन यानी कि UNFCCC या FCCC निम्नलिखित में आयोजित किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल सही है, 1992 में, ठीक है ना। और इनकी थोड़ा आप फुल फॉर्म भी जान लीजिए, United Nation Framework Convention and Climate Change, इसकी फुल फॉर्म है UNFCCC की। तो ये आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है जी। चले, वायु गुणवत्ता सूचकांक क्या है?
दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा यह अपने क्षेत्र में ओजोन स्तर को मापता है, ठीक है ना। What is air quality index? तो यह आपके क्षेत्र में ओजोन स्तर को मापता है, तो ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन आता है ताजमहल पीला हो रहा है, निम्नलिखित में से कौन जिम्मेदार है? तो ताजमहल पीला हो रहा है दोस्तों, इसके लिए जिम्मेदार है सल्फर डाइऑक्साइड, यानी कि राइट आंसर is option आपका 4 हो जाएगा। तो ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन अफ्रीका महाद्वीप से यूएनओ के पहले महासचिव थे? तो जरा आंसर बताइएगा। बिल्कुल सही है, सल्फर डाइऑक्साइड। सल्फर डाइऑक्साइड इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। हाँ, इसका आंसर बताइएगा जरा। ये दोस्तों क्वेश्चन होगा आपका Boutros Boutros Ghali is the right answer, ठीक है। तो ये आप लोगों को याद रखना है भाई। चलिए, भारत का पहला व्यक्ति जिसने हिंदी में भाषण दिया वह अटल बिहारी वाजपेयी थे। उस समय अटल बिहारी वाजपेयी किस पद पर थे? तो उस समय दोस्तों अटल बिहारी वाजपेयी जी विदेश मंत्री थे। तो ये आप लोगों को याद रखना है। ये कब की बात मैं बता रहा हूँ दोस्तों, 24 अक्टूबर 1970 में संयुक्त राष्ट्र संघ आम सभा के 32वें अधिवेशन में अटल बिहारी वाजपेयी ने हिंदी में भाषण दिया। उस समय भारत में जनता पार्टी की सरकार थी और वे उस सरकार में विदेश मंत्री थे, और ये आप लोगों को याद रखना है। यूएन में हिंदी में भाषण देने वाले दोस्तों पहले भारतीय थे, ये जरूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है किस नदी के तट पर महावीर ने कैवल्य प्राप्त किया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा Rijupalika is the right answer. तो ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है किन दो टीमों ने पहला आधिकारिक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच खेला? तो ये आपका हो जाएगा दोस्तों यूएसए एंड कनाडा, ठीक है, संयुक्त राज्य अमेरिका और Canada is the right answer, ठीक है। बाकी मैंने पूरा बता रखा है आप लोगों को। पहला आधिकारिक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच संयुक्त राज्य अमेरिका बनाम ब्रिटिश साम्राज्य के कनाडा प्रांत के बीच खेला गया था, ठीक है। कब खेला गया था दोस्तों यह मैच? 24 से 26 सितंबर 1844 के बीच न्यूयॉर्क के ब्लूम डेल पार्क में सेंट जॉर्ज क्रिकेट क्लब में हुआ था। निम्नलिखित में से कौन सा देश क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा है? तो दोस्तों चारों में बात की जाए तो अर्जेंटीना सबसे छोटा होगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है जिनका वायरस जो भ्रूण के मस्तिष्क को नुकसान पहुंचाता है वह कौन सा है? तो ये है दोस्तों मच्छर जनित, यानी कि right answer is option second, ठीक है। इसके बारे में और ज़्यादा बात करें तो जिनका वायरस जिसे पहली बार 1947 में युगांडा में पहचाना गया था, एडिज मच्छरों द्वारा प्रेरित होता है। इसी प्रकार का मच्छर जो डेंगू बुखार और पीला बुखार और चिकनगुनिया वायरस को जन्म देता है। मंदिर डैम किस नदी पर स्थित है? सॉरी, मंदिरा डैम जो किस नदी पर स्थित है ये बताएं दोस्तों। ये मंचकुंड नदी पर, यानी कि राइट आंसर is option आपका ए हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन आता है, भारत में अनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर निम्नलिखित में से किसे चुना जाता है? आंसर बताएगा। तो इनमें से कोई नहीं, नन हो जाएगा। राइट आंसर is D, ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त होने के योग्य हेतु किसी व्यक्ति को उच्च न्यायालय में कब तक अभ्यास करना चाहिए? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कम से कम 5 साल। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन यहाँ पे ए हो जाएगा। क्वेश्चन है, भारत के अटॉर्नी जनरल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों कौन सा सही है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? बोथ are correct. तो ये आप लोग याद रख सकते हैं। क्वेश्चन आता है, नोबेल अर्थशास्त्र पुरस्कार किस शहर में प्रदान किया जाता है? तो ये हो जाएगा दोस्तों स्टॉकहोम, यानी कि राइट आंसर is second. तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। नोबेल शांति पुरस्कार दोस्तों ओस्लो नॉर्वे, और भौतिक रसायन विज्ञान दोस्तों फिजियोलॉजी या चिकित्सा और साहित्य में नोबेल पुरस्कार तथा अर्थशास्त्र में पुरस्कार दोस्तों स्टॉकहोम स्वीडन में प्रदान किया जाता है। तो ये मैंने आपको यहाँ पे लिख के बता भी दिया है। क्वेश्चन आता है, एक समान ऊंचाई के स्थानों में जोड़ने वाले वही रेखाओं को कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा आइसो हाइपर्स, यानी कि राइट आंसर is option आपका 4 हो जाएगा। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे कई क्वेश्चन बचे। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान में स्थित है, जल्दी जल्दी बताइए। ये है आपका हैदराबाद में स्थित। ठीक है, भारत में सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन सा है? तो ये आपका है दोस्तों कौन सा? परमवीर चक्र। ठीक है ना, युद्ध के समय में दिए जाने वाला दोस्तों परमवीर चक्र है, महावीर चक्र है और वीर चक्र है। ठीक है ना, और शांति के समय में दिए जाने वाला ये वॉर टाइम के हैं, और पीस टाइम जो है दोस्तों ये है आपका अशोक चक्र, और अशोक चक्र है आपका, कीर्ति चक्र है और वीर चक्र है, है ना। सॉरी, ये एक्चुअल में ये यहाँ पे कीर्ति चक्र होगा, शौर्य चक्र है, ये तीन है जो शांति वीरता पुरस्कार है। ऑलराइट, विश्व का सबसे ऊंचा द्वीप कौन सा है?
तो ये आपका न्यू गिनी द्वीप जो कि वर्ल्ड हाईएस्ट आइसलैंड है, ठीक है ना। तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। 16,503 फीट के करीब है ये। और वर्ल्ड लार्जेस्ट लेक जो है दोस्तों वो कौन सी है? मैनीटोल लेक। तो ये सब याद रख सकते हैं। आकार के संदर्भ में नेपच्यून हमारे सौरमंडल में स्थान पर है, तो ये है दोस्तों चौथे स्थान पर, ठीक है। फूल पत्ती का लोक नृत्य है, तो Phool Patti is a folk dance of which state? तो ये दोस्तों मध्य प्रदेश का है। तो गाइज अगर आपको ये सेशन पसंद आता है तो लाइक कर दिया करें भाई, है ना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पीडीएफ पे। और देखिए गाइज एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि अनअकैडमी पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video, मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं, ठीक है। नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा, ठीक है। बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत, ठीक है। और देखिए अनअकैडमी पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों 2:30 बजे, ठीक है, और एक होती है रात को 11 बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.